इस वीडियो में हम लोग Bihar board class eight प्रश्नावली 5.2 का क्वेश्चन नंबर छः को देखेंगे। पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर पाँच को देख लिया, अगर आपने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो जा करके देख लीजिए। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छः क्या कह रहा है, कह रहा है निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक में न्यूनतम संख्या क्या जोड़ा जाए कि वह एक पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। जिस तरह से यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पाँच है उसी तरह से यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छः को भी बनाना है। देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच में कह रहा था निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक में सबसे छोटी से छोटी संख्या क्या घटाई जाए और इसमें कह रहा है जोड़ा जाए। इसमें घटाई जाए कह रहा था तो इसमें हम घटाए हुए थे और इसमें कह रहा जोड़ा जाए तो इसमें हम क्या करेंगे, जोड़ेंगे। इसके बाद कह रहा था पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो जाए, तो इसमें से हम कौन सी संख्या घटाएंगे तो पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होगा ये पूछ रहा था। और इसमें पूछ रहा है कौन सी संख्या जोड़ेंगे तो ये हमारा पूर्ण वर्ग संख्या बनेगा। और इसके आगे कह रहा है इस प्रकार प्राप्त पूर्ण वर्ग संख्याओं का वर्गमूल भी ज्ञात करें। तो इसमें जो पूर्ण वर्ग संख्या बनेगा उन पूर्ण वर्ग संख्याओं को क्या करना है, आपको वर्गमूल भी ज्ञात करना है। तो चलिए हम उदाहरण के माध्यम से इनको समझते हैं।
का वर्गमूल भी ज्ञात करें। और क्वेश्चन नंबर छः जो जो कह रहा है वही सेम क्वेश्चन ये भी है। तो इस तरह से आप लोगों को इसको पहले समझ लेना, इनको आप लोग एक बार अच्छा से समझ लेते हैं तो क्वेश्चन नंबर छः बनाने में आसानी होगी। तो इस तरीका से आप लोग इनको समझ लीजिए। यहाँ पर देखिए ये बन चुका है, पहला नंबर किस तरीका से बना हुआ है इसको आप लोगों को समझ लेना है। तो चलिए अब हम प्रश्नावली 5.2 का क्वेश्चन नंबर छः को देख लेते हैं अपने कॉपी में।
तो यहाँ पर देख लीजिए अध्याय पाँच है, प्रश्नावली 5.2 है और वर्ग है आठवीं। तो देखिए प्रश्न संख्या छः क्या कह रहा है, कह रहा है निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक में न्यूनतम संख्या क्या जोड़ा जाए कि वह पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। देखिए क्वेश्चन में कह रहा है इसमें से न्यूनतम संख्या क्या जोड़ा जाए, इसमें ये जो संख्या दिया हुआ है इसमें न्यूनतम संख्या क्या जोड़ा जाए जिससे ये हमारा पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। ये अभी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। इससे आगे कह रहा है इस प्रकार प्राप्त पूर्ण वर्ग संख्याओं का वर्गमूल भी ज्ञात करें। और इनका ये जो वर्गमूल निकलेगा इसका देखिए पूर्ण वर्ग संख्या जब हम इसमें कुछ संख्याओं को जोड़ेंगे न्यूनतम संख्याओं को तो ये हमारा बनेगा क्या, पूर्ण वर्ग संख्या। और पूर्ण वर्ग संख्याओं को क्या करना है, आपको वर्गमूल भी ज्ञात करना है। तो देखिए सबसे पहले तो हम 130 का वर्गमूल निकाल लेंगे। तो देखिए हम वर्गमूल निकालते हैं 130 का, तो यहाँ पर हम निकालेंगे 130 का वर्गमूल, तो लिख देंगे 130 और इसको हम दीर्घ विभाजन विधि से हल करेंगे। तो ये देखिए इस तरीका से हमने बार खींच लिया दो संख्याओं के साथ, इस तरीका से हम यहाँ पर लगा देंगे जोड़ा। और इसमें देखिए यहाँ पर हम किससे भाग लगाएंगे, तो यहाँ पर देखिए हमने आपको बताया है यहाँ पर हम उन संख्याओं से भाग लगाएंगे जिनका वर्ग इनके बराबर आ जाए या फिर इनसे छोटा हो। तो देखिए एक का वर्ग आ रहा है एक, तो इनके बराबर आ रहा है एक, तो यहाँ पर हम एक से लगाएंगे, एक से लगाएंगे, एक से हम गुना करेंगे एक को तो एक आ जाएगा और बट्टे कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें ये संख्या को यहाँ पर भी लिख देंगे ये एक को, और इसमें देखिए एक और एक को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा दो, और इसमें देखिए ये एक एक में से एक माइनस करेंगे तो शून्य या फिर कटिस भी दे सकते हैं, और ये है तीस। अब देखिए यहाँ पर एक से गुना करेंगे, जब एक से इनको गुना करेंगे इक्कीस को
यहाँ पर इक्कीस को जब हम एक से गुना करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। तो इसमें कितना बच जाएगा, तीस में से इक्कीस को माइनस कीजिए तो यहाँ पर बच जाएगा नौ। और इसको हम अब वैसे ही छोड़ देंगे तो देखिए ये हमारा पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, ये तो हमें पता है, जब यहाँ पर शून्य जब तक ना आ जाए वो हमारा पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होता है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये संख्या हमने भूल गया, यहाँ पर लिख देना ग्यारह, ये हो गया एक। तो देखिए ग्यारह का वर्ग से जो है, ग्यारह का वर्ग से ये अधिक हो रहा है, एक सौ तीस जो है एक यहाँ पे अधिक हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, ग्यारह के वर्ग में एक संख्या और जोड़ देना। ग्यारह में क्या करना, एक संख्या को जोड़ देना। जैसे यहाँ पर अगर बारह रहता तो बारह में हम एक संख्या को आगे करते, एक संख्या आगे करेंगे यहाँ से ग्यारह से तो ये हो जाएगा बारह, और बारह का क्या कर देंगे वर्ग। तो देखिए ग्यारह का वर्ग कितना होता है, ग्यारह का जब वर्ग कीजिएगा तो यहाँ पे आ जाएगा एक सौ इक्कीस, यहाँ पे वर्ग करेंगे तो, और इनसे बड़ा जिसके तरफ से ये मुंह लगा होता है वो होता है हमारा बड़ा संख्या। तो जैसे यहाँ पर इसके तरफ से मुंह लगा हुआ है यानी कि इसे जो है ये बड़ा है, और जिसके तरफ से ये तीर लगा हुआ है वो उनसे छोटा होता है। जैसे ये अभी एक सौ इक्कीस जो एक सौ तीस से छोटा है, और एक सौ तीस यहाँ पर देखिए एक सौ तीस जो है इनसे छोटा है बारह के वर्ग से, बारह का वर्ग होता है एक सौ चौवालीस। तो यहाँ पर आप लोगों को याद रखना, इसमें कह रहा था न्यूनतम संख्या क्या जोड़ा जाए, तो यहाँ पर पहले इसको लिख देते हैं अपनी भाषा में, वह संख्या। देखिए हमने लिखा यहाँ पर वह संख्या जिसे 130 में जोड़ने पर पूर्ण वर्ग संख्या बनेगा, तो इसको लिखेंगे कौन सी संख्या जोड़ने पर पूर्ण वर्ग संख्या बनेगा, तो 144 में से यहाँ पर इसको माइनस कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा जो कितना संख्या को जोड़ने पर हमें जो 130 में पूर्ण वर्ग संख्या बनेगा। तो अगर हम यहाँ पर देखिए 144 में से 144 में से अगर हम माइनस कर देंगे 130 को, 130 को, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, इसको ऊपर कर लेते हैं तो कितना आ जाएगा इसमें, तो यहाँ पर देखिए चार में से जीरो को माइनस करेंगे तो चार, और ये है चार, और चार में से तीन को माइनस करेंगे तो एक, ये हो गया एक में से एक गया तो शून्य, या फिर कटिस भी दे सकते हैं, तो ये हो गया शून्य यानी कि चौदह है। तो ये हो गया अभीष्ट संख्या, चौदह क्या हो गया अभीष्ट संख्या। आगे समझाते हैं हम अभीष्ट संख्या। अब कहिएगा अभीष्ट संख्या क्या होता है, ये अभीष्ट संख्या होता क्या है, तो देखिए जिन संख्याओं को हमें जरूरत होती है वो होता है हमारा अभीष्ट संख्या। तो कहिएगा आप ये जरूरत क्या चीज़ है हमें, तो देखिए इसकी जरूरत है, देखिए कहाँ जरूरत है, इसमें कह रहा था न्यूनतम संख्या क्या जोड़ा जाए कि वह पूर्ण वर्ग संख्या बनेगा। तो इसमें न्यूनतम संख्या हम क्या जोड़ेंगे, तो देखिए अगर हम चौदह जोड़ेंगे न्यूनतम संख्या एक सौ तीस में, अगर हम एक सौ तीस में अगर हम चौदह को जोड़ देंगे तो ये हमारा एक सौ चौवालीस जो है हमारा पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगा। कितना जोड़ने पर बन रहा है, तो चौदह जोड़ने पर, तो इसी की जरूरत है ना, चौदह को जोड़ रहे हैं तो जा करके हमारा पूर्ण वर्ग संख्या बनेगा। और इसके आगे कह रहा है जो एक सौ चौवालीस जो पूर्ण वर्ग संख्या बना है इसका क्या करने के लिए कह रहा है, तो इसका कह रहा है करने के लिए क्या, तो यहाँ पर कह रहा है वर्गमूल निकालने के लिए, तो इसका हम वर्गमूल भी निकालेंगे। तो इसका वर्गमूल हम किस तरीका से निकाल सकते हैं, तो यहाँ पर एक सौ चौवालीस का वर्गमूल निकालिए। यहाँ पर हम दो विधि से निकाल सकते हैं, पहला तो इस तरीका से हम दीर्घ विभाजन विधि से हल करेंगे। तो देखिए यहाँ पे एक का वर्ग एक होता है, एक को हम एक से गुणा करते हैं तो यहाँ पे ये एक संख्या लिख देंगे, और इसमें देखिए ये एक यहाँ पर भी लिख देंगे, एक को एक से गुणा करते हैं तो ये देखिए एक में से एक गया तो ये शून्य, या फिर कटिस भी दे सकते हैं, तो यहाँ पर हम कटिस दे देते हैं और ये हो गया चार पर चार चौवालीस, और एक को एक को जोड़ेंगे तो ये होगा दो।
अब देखिए यहाँ पर हम कौन सी संख्या रखें और कौन सी संख्या से गुना करें जिससे इतना संख्या आ जाए या फिर इनसे छोटा हो। तो इसमें देखिए अगर हम दो के ऊपर दो रखते हैं और दो से गुना कर देते हैं तो ये हमारा बाईस दूनी के चौवालीस ये आ जाता है। तो चौवालीस में से चौवालीस जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ये हो जाएगा शून्य। तो इसमें देखिए यहाँ पर अगर शून्य आ जाए तो ये हमारा पूर्ण वर्ग संख्या हो जाता है। तो इसमें ये दो यहाँ पर भी लिख देंगे। यहाँ पर अब अगर हम एक सौ चौवालीस का वर्गमूल निकालते हैं, एक सौ चौवालीस का वर्ग निकालते हैं तो यहाँ पर आता है बारह। तो ये क्या हो गया, इसका वर्गमूल हो गया। और दूसरा भी तो हम इस तरीका से भी निकाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए एक सौ चौवालीस का वर्गमूल, यहाँ पे एक सौ चौवालीस का जब वर्गमूल निकालिएगा तो इसको हम इस तरीका से लिख सकते हैं। यहाँ पर कितना है, बारह का वर्ग होता है एक सौ चौवालीस, तो बारह गुने बारह लिख सकते हैं। बारह को बारह से गुना कीजिएगा तो एक सौ चौवालीस आ जाएगा। तो बारह इसमें से हम रूट से जब बाहर करेंगे तो एक बारह को लिख देंगे, तो यही हो गया इसका वर्गमूल। तो जिस भी विधि से आपको अच्छा लगे उसको कर लीजिएगा। जैसे यहाँ पर पहला विधि ये हो गया और दूसरा विधि ये हो गया। अब हम इसी तरह से यहाँ पर समझते हैं दूसरा नंबर। अब देखिए दूसरा नंबर में क्या दिया हुआ है, यहाँ पर देख लीजिए दूसरा नंबर में दिया है चौरासी सौ। तो इसका भी सबसे पहले क्या करेंगे, दीर्घ विभाजन विधि करेंगे। तो यहाँ पर लिख देंगे चौरासी सौ और इसमें हम क्या करेंगे, ऊपर से जोड़ा लगाते आएंगे, यानी कि यहाँ पर बार खींचते जाएंगे। और इसके बाद देखिए यहाँ पर आ रहा है चौरासी, तो चौरासी से कम इसमें देखिए कितना है, चौरासी से कम देखें तो इक्यासी, और इक्यासी किसका वर्ग है, नौ का वर्ग है। तो नौ नौ में के इक्यासी, नौ बार में आ रहा है तो नौ को नौ से गुना करते हैं तो इक्यासी, और ये सेम संख्या को यहाँ पर भी लिख देंगे। अब देखिए इक्यासी यहाँ पर चौरासी में से जब इक्यासी को माइनस कीजिएगा तो तीन, और ये डबल जीरो है तो डबल जीरो लिख दीजिए। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, तो इन दोनों को संख्याओं को जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा नौ और नौ जोड़ेंगे तो अठारह। अब इसमें हम कितना संख्या लिखे जिससे यहाँ पर जो है इनके संग बराबर आ जाए या फिर इनसे छोटा हो। तो यहाँ पर अगर हम एक से गुना करेंगे तो ही अच्छा होगा, यहाँ पर अगर दो से करते हैं तो अधिक हो जाएगा। जब इनको हम एक से गुना करते हैं तो यहाँ पर एक सौ इक्यासी हो जाएगा, एक सौ इक्यासी। अब क्या करेंगे, ये हो जाएगा दस, दस में से एक गया तो ये हो गया नौ, और ये बच गया नौ, नौ में से आठ गया तो एक, और ये दो में से एक गया तो एक, यानी कि एक सौ उन्नीस आया है यहाँ पर। तो ये किसका वर्ग हो रहा है, यहाँ पर देखिए नौ और इसको लिख देंगे एक, ये वाला एक लिख दिए, तो यानी कि इक्यानवे का वर्ग से जो है ये बड़ा हो रहा है कितना, चौरासी सौ जो है बड़ा हो रहा है इक्यानवे के वर्ग से। और यहाँ पर इक्यानवे का वर्ग से बड़ा हो रहा है तो हम इस, इसमें एक संख्या जोड़ देंगे, तो इक्यानवे में हम एक संख्या जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा बिरानवे, तो बिरानवे का वर्ग करेंगे। तो देखिए इक्यानवे का वर्ग कितना होगा, इक्यानवे का जब वर्ग कीजिएगा तो आ जाएगा यहाँ पे बेरासी सौ इक्यासी, जो कि इनसे छोटा हो रहा है चौरासी सौ से। तो हम एक संख्या इसमें बढ़ाए हैं, इसका तो यहाँ पर हो गया बिरानवे, और बिरानवे का वर्ग करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा चौरासी सौ चौंसठ। तो अब हमें यहाँ पर कह रहा था क्या निकालने के लिए, इसका क्या संख्या जोड़ा जाए जिससे हमारा पूर्ण वर्ग संख्या बने। तो यहाँ पर यही परिभाषा को यहाँ पर लिख देना है, वह संख्या जिसे 130 में जोड़ने पर है, तो इसी तरह से इसमें लिख देंगे वह संख्या, वह संख्या जिसे कितना है चौरासी सौ, तो यहाँ आठ हज़ार चार सौ, तो लिख देंगे आठ हज़ार चार सौ में, में जोड़ने पर, जोड़ने पर पूर्ण वर्ग संख्या, पूर्ण वर्ग संख्या बनेगा। क्या बनेगा तो हम लिख देते हैं पहले इसको। अब यहाँ पर देखिए समझते हैं। अब यहाँ पर देखिए इसमें से हम इसको माइनस कर देंगे, इसको यहाँ पर अगर बिरानवे के वर्ग में से हम इसको माइनस कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा जो कितना संख्या को जोड़ने पर हमें पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होगा। तो यहाँ पर माइनस कीजिए, चौरासी सौ चौंसठ में से हम माइनस कर देंगे चौरासी सौ को, तो चौरासी सौ को माइनस करेंगे तो ये डायरेक्ट बच जाएगा चौंसठ, इसमें से माइनस कीजिए इसको तो चौंसठ बच जाएगा। तो ये जो है अभीष्ट संख्या हो गया, ये क्या हो गया, अभीष्ट संख्या हो गया। अभीष्ट संख्या चौंसठ जो कि हमें ज़रूरत है, इसी की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर कह रहा था अभी, यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में कह रहा था न्यूनतम संख्या क्या जोड़ा जाए कि वह पूर्ण वर्ग संख्या बने। तो न्यूनतम संख्या अगर हम चौंसठ को जोड़ दें, चौंसठ को अगर हम यहाँ पे चौरासी सौ में जोड़ दें तो ये हमारा पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगा। चौरासी सौ में यहाँ पर जोड़ दीजिए, चौरासी सौ में जो अगर हम चौंसठ को जोड़ देंगे तो ये हमारा पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगा चौंसठ। कितना हो जाएगा यहाँ पर चौरासी सौ चौंसठ, चौरासी सौ चौंसठ हो जाएगा। ये हमारा पूर्ण वर्ग संख्या बन गया। और इस पूर्ण वर्ग संख्या का क्या करना है आपको, वर्गमूल भी निकालना है। तो वर्गमूल हम किस तरीका से निकालेंगे, तो वर्गमूल निकाल सकते हैं हम इस तरीका से। पहला विधि तो हमने इस तरीका से बता दिया है और दूसरा हम इस तरीका से डायरेक्ट कर सकते हैं। बिरानवे का वर्ग होता है चौरासी सौ चौंसठ, तो हम बिरानवे गुने बिरानवे लिख सकते हैं इनको, बिरानवे गुने बिरानवे, पीछे या का चिन्ह लगाएंगे, चौरासी सौ चौंसठ का वर्गमूल निकाल रहे हैं। तो इसमें से हम रूट से जब बाहर करेंगे तो एक बिरानवे को लिख देंगे, यही हो गया इसका वर्गमूल। इस तरीका से यहाँ पर देखिए, अब हम ये एक बात और आप लोगों को याद रखना, इसमें देखिए कहिएगा बुक में जो है इस तरीका से तो आंसर है नहीं, तो इसमें देखिए आपको यहाँ पर लिख देना है, इसका आंसर में हो जाएगा। यहाँ पर पहला का जब आंसर निकालिएगा तो इसमें आंसर में हो जाएगा। तो पहला कह रहा था हमें क्या, जो इसमें न्यूनतम क्या संख्या जोड़े जिससे ये हमारा पूर्ण वर्ग संख्या बनेगा, तो ये चौदह जोड़ने पर, पहला में चौदह जोड़ने पर जो है ये हमारा न्यूनतम चौदह जोड़ने पर ये हमारा पूर्ण वर्ग संख्या बन रहा है। और दूसरा कह रहा था वर्गमूल निकालने के लिए, तो वर्गमूल एक सौ चौवालीस का वर्गमूल निकाले हैं तो यहाँ पर आया है बारह। तो ये हो गया पहला का आंसर। अब देखिए दूसरा का आंसर, इसका जब आंसर निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा इसका आंसर। तो देखिए यहाँ पर कह रहा था क्या, क्या जोड़ा जाए, न्यूनतम क्या संख्या जोड़ा जाए जिससे ये हमारा पूर्ण वर्ग संख्या हो। इसमें अगर हम चौंसठ को जोड़ दें, अभीष्ट संख्या कितना है चौंसठ, तो चौंसठ को अगर हम जोड़ दें तो ये हमारा पूर्ण वर्ग संख्या होता है। और दूसरा कह रहा था वो जो आएगा, जो संख्या आएगा पूर्ण वर्ग संख्या, उसको हम वर्गमूल निकालेंगे तो कितना आएगा, तो बिरानवे आया हुआ है, तो ये हो गया बिरानवे। इस तरीका से इसका आंसर दिया होगा। अब हम इसी तरह से यहाँ पर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर।
अब देखिए इसी तरह से है यहाँ पे तीसरा नंबर, तीसरा नंबर में भी क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसका वर्गमूल निकालेंगे दीर्घ विभाजन विधि से। यहाँ पर लिख देंगे बासठ सौ तीन और इसमें सबसे पहले क्या करेंगे, इन दोनों के साथ जोड़ा लगाएंगे और इस इन दोनों के साथ जोड़ा लगाएंगे, इनको बार भी बोलते हैं। अब हम इसमें क्या करेंगे, देखिए बासठ है तो यहाँ पर दिखा देते हैं आपको,
यहाँ पर देख लीजिए,
देखिए बासठ से कम इसमें कितना है, यहाँ पर देखिए ये चौंसठ अधिक हो रहा है, बासठ से कम है उनचास, तो यहाँ पर हम लगाएंगे उनचास। उनचास किसका वर्ग है, सात का वर्ग है। यहाँ पर देख लीजिए
यहाँ पर उनचास जो है सात का वर्ग है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे सात गुने सात, सात सत्ते के उनचास, यहाँ पर उनचास हो जाएगा। और ये सेम संख्या यहाँ पर भी लिख देंगे। तो देखिए इसमें से माइनस करेंगे, अब देखिए बारह में से नौ दो एक, नौ दो ग्यारह, सॉरी तीन हो जाएगा, पाँच में से चार गया तो एक, और इसके बाद यहाँ पर लिख देंगे जीरो तीन, इस तरीका से लिख दिए यहाँ पे तेरह सौ तीन। अब यहाँ पे जोड़ेंगे इन दोनों संख्याओं को तो सात सात चौदह हो जाएगा। और इसमें हम यहाँ पर जितना संख्या यहाँ पे रखेंगे उतना संख्या से गुना भी करेंगे। इसमें हम कितना संख्या से गुना करें, यहाँ पर जगह हम आठ से गुना कर रहे हैं तो आठ इसके ऊपर भी रख देंगे। देखिए एक सौ अड़तालीस को हम आठ से गुना करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगी ग्यारह सौ चौरासी। अब हम माइनस करेंगे, यहाँ पे तेरह में से चार गया तो नौ चार तेरह नौ, और इसके बाद ये बच गया कितना नौ, नौ में से आठ गया तो एक, और ये बच गया दो, दो में से एक गया तो एक, और ये हो गया शून्य, या फिर इकतीस भी लिख सकते हैं। तो इसमें ये आठ यहाँ पर भी लिख देंगे। अब देखिए यहाँ पे अठहत्तर का वर्ग, यहाँ पे अठहत्तर का वर्ग जो है यहाँ पे कम हो रहा है किससे, बासठ सौ तीन से, बासठ सौ तीन से क्यों कम हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखिए इतना एक सौ उन्नीस बच जा रहा है जब हम इसका वर्ग निकालते हैं तो, वर्ग सॉरी वर्गमूल निकालते हैं तो। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इनसे एक संख्या आगे ले जाएंगे। तो यहाँ पर अठहत्तर है तो यहाँ पर उनासी का वर्ग कर देंगे। तो अब हम इससे आगे कर रहे हैं तो यहाँ पर देखिए अठहत्तर का वर्ग कितना हो जाएगा, अठहत्तर का वर्ग कीजिएगा तो यहाँ पर हो जाएगा छः हज़ार चौरासी। और इसके बाद यहाँ पे देखिए छः हज़ार चौरासी जो है यहाँ पे बासठ सौ तीन से कम हो रहा है। और इसके बाद है उनासी का वर्ग, उनासी का वर्ग कितना हो जाएगा, उनासी का जब वर्ग कीजिएगा तो हो जाएगा यहाँ पे बासठ सौ इकतालीस, ये हो गया इसका वर्ग। अब हमें क्या कह रहा था क्वेश्चन में, कह रहा था न्यूनतम संख्या क्या जोड़े जिससे जो है हमारा पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो। तो न्यूनतम संख्या जो हम इसमें से जो है इसको माइनस कर देंगे तो पता चल जाएगा जो क्या जोड़े जिससे हमारा पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होगा। तो यहाँ पर क्या करेंगे, हम लिख देंगे बासठ सौ इकतालीस, बासठ सौ इकतालीस में से माइनस कर देंगे बासठ सौ तीन को, तो हमें पता चल जाएगा पूर्ण वर्ग संख्या जो कितना संख्या जोड़ने पर पूर्ण वर्ग संख्या आता है। तो यहाँ पर देखिए एक में से तीन तो माइनस नहीं होगा तो ये हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह में से नौ तीन बारह, आठ तीन ग्यारह, आठ हो जाता है। और इसके बाद यहाँ पर है चार, इसमें बच गया कितना तीन, तीन में से शून्य गया तो तीन, और इसके बाद बासठ में से बासठ गया तो शून्य डायरेक्ट लिख दीजिए। तो यानी कि इसमें अड़तीस जो है यहाँ पर अगर जोड़ देते हैं, देख लीजिए लिख देते, पहले लिख देते हैं अभीष्ट संख्या, अभीष्ट संख्या, अभीष्ट संख्या कितना है अड़तीस, जो कि निकालने के लिए कह रहा था। तो यहाँ पर हम अगर बासठ सौ तीन में जोड़ देते हैं अड़तीस को तो हमारा पूर्ण वर्ग संख्या निकल जाएगा कितना, यहाँ पे बासठ सौ इकतालीस, ये हो गया इसका पूर्ण वर्ग संख्या। तो अब हमें क्या कह रहा था, पूर्ण वर्ग संख्या जो भी आएगा उनका वर्गमूल भी निकालने के लिए, तो वर्गमूल यहाँ पे बारह सौ, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पे जब उनासी का वर्ग करते हैं तो बासठ सौ इकतालीस आता है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे बासठ सौ इकतालीस का जब वर्गमूल निकालेंगे तो यहाँ पर बासठ, यहाँ पर उनासी गुने उनासी लिख सकते हैं, उनासी गुने उनासी, और इसका वर्गमूल यहाँ पर निकालना है तो यहाँ पर देखिए रूट लगा देंगे। और यहाँ पर देखिए जब उनासी गुने उनासी से रूट में से हटाएंगे तो इसमें एक उनासी को लिख देंगे, तो ये हो गया इसका वर्गमूल। तो इसमें देखिए तीसरा का आंसर क्या हो जाएगा, तो देखिए सब, सबसे पहले पूछ रहा था न्यूनतम संख्या क्या जोड़े जिससे हमारा पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होगा, तो अड़तीस जोड़े हैं, अभिष्ट संख्या अड़तीस आया है तो लिख देंगे अड़तीस और कोमा।
इसमें देखिए यहाँ पर पूर्ण वर्ग संख्या का यहाँ पर वर्गमूल निकाले हैं तो कितना आया उनासी, तो यहाँ पर लिख देंगे उनासी। इस तरह से यहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर तीन देख लिया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर चार, यहाँ पर देखिए यहाँ पर चार नंबर में दिया है यहाँ पे चौंसठ सौ बारह। इसका सबसे पहले हम वर्गमूल निकालेंगे दीर्घ विभाजन विधि से, इन दोनों संख्याओं के साथ इस तरीका से बार खींचेंगे। अब इसमें देखिए चौंसठ आ रहा है, यहाँ पर देखिए आठ का वर्ग करें तो चौंसठ, आठ ठीक है चौंसठ, तो यहाँ पर हम लिख देंगे चौंसठ। आठ को हम आठ से गुना करेंगे तो आठ ठीक है चौंसठ, और ये सेम संख्या को यहाँ पर भी लिख देंगे। तो यहाँ पर चौंसठ में से चौंसठ, यहाँ पर देखिए चार में से चार गया तो शून्य और छः में से छः कट गया, यहाँ पर हो गया एक दो बारह। अब देखिए यहाँ पे आठ को आठ को जोड़ेंगे तो हो जाएगा सोलह, और इसमें देखिए यहाँ पे सोलह से कम हो रहा है बारह, तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम शून्य से गुना कर देंगे। जब शून्य से गुना करेंगे तो शून्य सोलह के ऊपर भी लिख देंगे, तो यहाँ पर देखिए ये हो जाएगा शून्य शून्य शून्य। अब यहाँ पर दो में से शून्य जाएगा तो यहाँ पर दो, और एक में से शून्य जाएगा तो एक, और ये शून्य में शून्य कट जाएगा। तो अब इसमें क्या करेंगे हम, देखिए यहाँ पर ये जो शून्य है इसको डाल देंगे यहाँ पर, तो अस्सी का जो वर्ग है, अस्सी का वर्ग चौंसठ सौ बारह से कम हो रहा है, चौंसठ सौ बारह से अस्सी का वर्ग क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, अस्सी से हम एक संख्या आगे ले जाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा इक्यासी का वर्ग, तो अस्सी का वर्ग कितना हो जाएगा, अठी अठी चौंसठ, चौंसठ सौ हो जाएगा छः हज़ार चार सौ। और यहाँ पर देखिए चौंसठ सौ बारह है जिससे ये कम हो रहा है अस्सी का वर्ग। अब इसमें देखिए इक्यासी का वर्ग कितना हो जाएगा, तो इक्यासी का जब वर्ग कीजिएगा तो यहाँ पर हो जाएगा पैंसठ सौ इकसठ, ये हो गया इक्यासी का वर्ग। अब हमें क्या करना है इसमें, तो हमें बताना है इसमें क्या चीज़ बताना है, तो न्यूनतम संख्या क्या जोड़े जिससे हमारा पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होगा। तो न्यूनतम संख्या जोड़ने के लिए यहाँ पर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें से हम इसको घटा देंगे, तो यहाँ पे हो जाएगा पैंसठ सौ इकसठ और इसमें से माइनस कर देंगे चौंसठ सौ बारह को, तो हमें पता चल जाएगा जो कितना संख्या जोड़ देंगे चौंसठ सौ बारह में तो पूर्ण संख्या प्राप्त होगा, पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होगा। तो यहाँ पर देखिए इसमें से हम माइनस करेंगे, ग्यारह में से नौ माइन दो माइनस करेंगे तो हो जाएगा नौ, और ये बच गया कितना पाँच, पाँच में से एक को माइनस करेंगे तो चार, और ये चौंसठ यहाँ पे ये पैंसठ है, तो चौंसठ में से सॉरी पैंसठ में से चौंसठ को माइनस करेंगे तो एक से, यानी कि एक सौ उनचास, एक सौ उनचास को ये हो जाएगा क्या अभीष्ट संख्या, अभीष्ट संख्या, अभीष्ट संख्या यहाँ पे हो जाता है एक सौ उनचास। अगर हम एक सौ उनचास को जो है जोड़ देते हैं यहाँ पर इसमें चौंसठ सौ बारह में तो हमारा पूर्ण वर्ग संख्या निकल जाएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर चौंसठ सौ बारह में हम अगर एक सौ उनचास को जोड़ देते हैं तो यहाँ पर निकल जाता है कितना पैंसठ सौ इकसठ, ये हमारा पूर्ण वर्ग संख्या निकल गया। अब हमें पूर्ण वर्ग संख्या का क्या करना है, वर्गमूल भी निकालना है, तो वर्गमूल इसको किस तरीका से निकालेंगे, तो यहाँ पर देखिए ये जो है इक्यासी का वर्ग होता है पैंसठ सौ इक्यासी, तो हम इक्यासी गुने इक्यासी लिख सकते हैं, यहाँ पे पैंसठ सौ इकसठ का वर्गमूल। अब इसमें देखिए रूट से बाहर करेंगे तो एक इक्यासी को लिख देंगे, तो ये हो गया इसका वर्गमूल। तो हम इसमें क्या क्या लिखेंगे आंसर में, तो अभीष्ट संख्या किस इसका कितना निकला एक सौ उनचास। कह रहा था सबसे पहले क्या निकालने के लिए न्यूनतम संख्या क्या जोड़े जिससे हमारा पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो, तो एक सौ उनचास जोड़े हैं तो एक सौ उनचास जोड़े हैं तब जाकर के हमारा पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हुआ। और दूसरा दूसरा कह रहा था यहाँ पर पूर्ण वर्ग संख्या जो प्राप्त होगा उसका वर्गमूल क्या होगा, तो वर्गमूल इक्यासी आया है तो इक्यासी हो गया। तो इस तरीका से हमने क्वेश्चन नंबर फोर देख लिया। अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इसी तरह से यहाँ पे है पाँचवीं नंबर, पाँचवीं नंबर में भी इसी तरीका से हल करेंगे।
अब देख लीजिए इसी फाइव।
यहाँ पर दीर्घ विभाजन विधि से इसमें लिख देंगे पाँच सौ पच्चीस है पाँच सौ पच्चीस, और इसको हम जोड़ा लगा देंगे इस तरीका से।
अब यहाँ पर क्या है, पाँच है, पाँच से कम यहाँ पर देख लीजिए, इसका जब वर्ग में देखिएगा तो यहाँ पर चार आ रहा है, चार किसका वर्ग है, दो का वर्ग, तो यहाँ पर लिख देंगे हम दो और दो को दो से गुना करते हैं तो चार आ जाता है, ये सेम दो को यहाँ पर भी लिख देंगे और यहाँ पर हो जाएगा चार। अब यहाँ पर पाँच में से चार जाएगा तो यहाँ पर एक और ये हो जाएगा दो पाँच। अब देखिए यहाँ पर दो और दो को जोड़ेंगे तो हो जाएगा चार और इसमें है एक सौ पच्चीस। तो इसमें हम कौन सी संख्या को यहाँ पर रखें और गुना करें जिससे ये हमारा इतना आ जाए या फिर इनसे छोटा हो। तो अगर यहाँ पे हम दो से दो को रखते हैं तो दो से गुना भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम बयालीस को दो से गुना करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा बयालीस दूनी के चौरासी। तीन से गुना करेंगे तो यहाँ पर एक सौ पच्चीस से अधिक हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा तीन से अगर गुना करते हैं तो एक सौ उनतीस हो जाता है जो कि अधिक है। तो इसीलिए हम दो से गुना करके देखेंगे। तो यहाँ पर हम माइनस करेंगे, पाँच में से चार को माइनस करेंगे तो एक और बारह में से चार गया तो आठ, यानी कि इसमें इक्यासी, सॉरी यहाँ पर देख लीजिए बारह में से आठ गया तो ये हो गया चार, चार इकतालीस हो गया। तो यहाँ पर देखिए ये जो है इसमें ये दो लिख देंगे। अब बाईस का वर्ग, बाईस का वर्ग जो है छोटा हो रहा है किससे, पाँच सौ पच्चीस से, पाँच सौ पच्चीस से बाईस का वर्ग छोटा हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसमें एक संख्या बढ़ाएंगे तो ये हो जाएगा तेईस का वर्ग, तेईस का वर्ग। तो यहाँ पर देखिए बाईस का वर्ग कितना हो जाएगा, बाईस को बाईस से गुना कीजिए, बाईस का बाईस से गुना कीजिएगा तो हो जाएगा चार सौ चौरासी और यहाँ पे चार सौ चौरासी जो है पाँच सौ पच्चीस से छोटा हो रहा है। अब तेईस का वर्ग देखेंगे तो तेईस का वर्ग कितना होगा, तो तेईस का वर्ग कीजिएगा तो तीन तिया का नौ यानी कि पाँच सौ उनतीस हो जाएगा। ये हो गया इसका वर्ग। अब हमें क्या कह रहा था निकालने के लिए, इसमें कह रहा था जो यहाँ पे हम कौन सी संख्या जोड़े, न्यूनतम कौन सी संख्या जोड़े जिससे हमारा पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, वह संख्या संख्या जो 525 में जोड़ने पर पूर्ण संख्या प्राप्त हो, प्राप्त होगा, प्राप्त होगा क्या है वो संख्या। तो यहाँ पर देखिए इसमें से हम इसको माइनस कर देंगे। तो यहाँ पर जब तेईस का वर्ग में से तेईस का वर्ग होता है पाँच सौ उनतीस, तो पाँच सौ उनतीस में से जब हम पाँच सौ पच्चीस को माइनस कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा जो कितना संख्या को जोड़ने पर हमें पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होगा। तो यहाँ पर देखिए अगर हम चार संख्या इसमें जोड़ दें, अगर हम पाँच सौ पच्चीस में चार संख्याओं को जोड़ देंगे तो हमें पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ पर जोड़ करके हम दिखा देते हैं आपको। यहाँ पर अगर हम पाँच सौ पच्चीस को अगर हम जोड़ दें इसमें चार को तो यहाँ पे पाँच सौ उनतीस हो जाता है, जो कि हमारा पूर्ण वर्ग संख्या होगा। अब देखिए इस पूर्ण वर्ग संख्याओं को क्या करना है, आपको वर्गमूल भी निकालना है। तो वर्गमूल हम किस तरीका से निकालेंगे, और ये क्या है अभीष्ट संख्या, यही होगा इसका अभीष्ट संख्या चार। तो यहाँ पर लिखेंगे हम पूर्ण वर्ग संख्या निकालने के लिए पाँच सौ उनतीस का, पाँच सौ उनतीस का जब हम वर्गमूल निकालेंगे तो यहाँ पर देखिए पाँच सौ उनतीस का ये किसका वर्गमूल वर्ग होता है, तेईस का वर्ग होता है पाँच सौ उनतीस। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं तेईस गुने तेईस, तेईस को हम तेईस से गुना करेंगे तो हो जाएगा पाँच सौ उनतीस। अब यहाँ पर हम इसको रूट से जब बाहर करेंगे तो लिख देंगे तेईस, पीछे हम या का चिन्ह लगाएंगे। तो यही हो गया इसका वर्गमूल। तो इस तरीका से यहाँ पर देख लीजिए इसमें अब यहाँ पर पहला यहाँ पर अभीष्ट संख्या यहाँ पर जोड़ने पर कितना जोड़ने पर आया हुआ है, तो चार जोड़ने पर पूर्ण वर्ग संख्या आया, तो यहाँ पर लिख देंगे चार और कोमा, यहाँ पर वर्गमूल कितना निकला है तो तेईस, तो यहाँ पर लिख देंगे तेईस। ये हो गया इसका आंसर। अब देखिए छठा नंबर में इसी तरह से इसको भी हल कर लेंगे दीर्घ विभाजन विधि से। यहाँ पर लिख देंगे सत्रह सौ पचास, और यहाँ पर हम इस तरीका से जोड़ा लगा लेंगे। अब इसमें देखिए यहाँ पे है सत्रह, सत्रह से यहाँ पर कम किसका वर्ग आ रहा है, यहाँ पर देखिए सोलह आ रहा है, चार का वर्ग आ रहा है, तो हम चार को चार से क्या करेंगे, गुना कर देंगे। चार को चार से गुना करेंगे तो चार चौके सोलह हो जाएगा, और ये सेम संख्या को यहाँ पर भी लिख देंगे। अब इसमें एक हो गया, ये हो गया पाँच पर जीरो पचास। अब यहाँ पर देखिए इन संख्या को जोड़ेंगे, चार चार हो जाएगा आठ, और इसमें हम यहाँ पर देखिए जो संख्या यहाँ पर रखेंगे वो संख्या यहाँ से गुना भी करेंगे। यहाँ पर हम एक संख्या को रखेंगे तो एक से हम गुना भी करेंगे, अगर दो रखते हैं तो डेढ़ सौ से अधिक हो जाएगा, इसीलिए हम यहाँ पर एक रखेंगे। इक्यासी को हम एक से गुना करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा कितना, इक्यासी हो जाएगा। यहाँ पर लिख देंगे इक्यासी। अब देखिए ये हो जाएगा कितना, दस, दस में से एक गया तो नौ, और ये बच गया चार, चौदह, चौदह में से आठ छः चौदह, छः हो गया, यानी कि इसमें हो गया कितना, उनहत्तर हो गया। तब हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर लिख देंगे ये एक को लिख देंगे इकतालीस का वर्ग से जो है ये इकतालीस का वर्ग से सत्रह सौ पचास अधिक हो रहा है, सत्रह सौ पचास अधिक हो रहा है। तो यहाँ पर हम इकतालीस के बाद क्या करेंगे, हम लिख देंगे बयालीस का वर्ग, उससे हम एक संख्या अधिक कर देंगे। यहाँ पर हो गया बयालीस का वर्ग। अब देखिए इकतालीस का वर्ग कितना हो जाएगा, तो इकतालीस का जब वर्ग कीजिएगा तो यहाँ पर आ जाएगा सोलह सौ इक्यासी, सोलह सौ इक्यासी जो कि यहाँ पे सत्रह सौ पचास से कम हो रहा है। अब हम यहाँ पर करेंगे बयालीस का वर्ग, बयालीस का वर्ग कीजिएगा तो हो जाएगा सत्रह सौ चौंसठ। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या कह रहा था, कह रहा था न्यूनतम की कौन सी संख्या जोड़े जिससे हमारा पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो। तो हम यहाँ पर ये संख्या आपको ये चाहे तो आप लिख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, हम डायरेक्ट कर रहे हैं इसको। तो यहाँ पर क्या करना है, इसमें से इसको माइनस कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा। तो यहाँ पर सत्रह सौ चौंसठ में से माइनस कर देंगे सत्रह सौ पचास को, सत्रह सौ पचास को तो हमें पता चल जाएगा। यहाँ पे सत्रह सौ पचास यहाँ पर हो जाएगा कितना, चौदह, इसमें से माइनस कीजिए इसको तो हो जाएगा चौदह। तो यहाँ पर हम लिखते हैं ये, ये चौदह, यानी कि अगर हम ये हो गया अभीष्ट संख्या, लिख देंगे पहले अभीष्ट संख्या, अभीष्ट संख्या, अभीष्ट संख्या क्या हो गया चौदह। यही जरूरत था हमें। पहला कह रहा था जो कौन सी संख्या जोड़ने पर हमें आ रहा है पूर्ण वर्ग संख्या, तो यहाँ पर चौदह को अगर हम जोड़ देते हैं तो हमारा पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगा। अगर सत्रह सौ पचास में, सत्रह सौ पचास में अगर हम जोड़ देते हैं चौदह को तो हमारा पूर्ण वर्ग संख्या आ जाएगा। पूर्ण वर्ग संख्या यहाँ पर सत्रह सौ चौंसठ हो गया, इन दोनों को जोड़ेंगे तो। तो यहाँ पर ये जो पूर्ण वर्ग संख्या आया है इनका वर्गमूल भी निकालने के लिए कह रहा था, तो अब हम यहाँ पर वर्गमूल निकालेंगे इसका। सत्रह सौ चौंसठ का जब यहाँ पर वर्गमूल निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर देख लीजिए सत्रह का सत्रह सौ चौंसठ किसका वर्ग है, बयालीस का वर्ग है, तो हम यहाँ पर रूट में लिख सकते हैं बयालीस गुने बयालीस, बयालीस को बयालीस से गुना करेंगे तो हो जाएगा सत्रह सौ चौंसठ। अब हम इसको रूट से बाहर करेंगे तो एक बयालीस को लिख देंगे तो यही हो गया इसका वर्गमूल। तो हमें क्या क्या, क्या लिखना है, पहला लिख देना है चौदह, अब ये पूर्ण वर्ग संख्या चौदह को तो यहाँ पर लिख दिया चौदह, और यहाँ पर ये जो पूर्ण वर्ग संख्या आया हुआ है इसका वर्गमूल कितना निकला है बयालीस, तो लिख देंगे बयालीस, यही हो गया इसका आंसर। अब हम इसी तरह से यहाँ पर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर। अब देखिए सात नंबर और आठ नंबर बच गया, तो सात नंबर जो है एकदम आसान है दो सौ पच्चीस, ये आप लोग खुद से बना करके देख सकते हैं। तो इसको जो है आप लोगों को खुद से बना करके देखना है और आप लोगों को कमेंट में इसका आंसर बताना है। तो देखिए अब हम समझते हैं आठ नंबर, आठ नंबर में है अठारह सौ पच्चीस, तो इसको भी हम इस तरीका यहाँ पर हल करेंगे। अठारह सौ पच्चीस में सबसे पहले क्या करेंगे, दीर्घ विभाजन विधि से इसको हल करेंगे, वर्गमूल निकालेंगे। तो देखिए सबसे पहले जोड़ा लगाएंगे इन दोनों को इस तरीका से। तो देखिए यहाँ पर जो है अठारह से कम यहाँ पर कितना है सोलह है, अठारह तो आ नहीं रहा है किसी का वर्ग, तो सोलह किसका वर्ग है, चार का, तो हम चार से लगाएंगे इसमें, चार को चार चौके सोलह, चार बार में आ रहा है तो ये संख्या यहाँ पर भी लिख देंगे और इसमें लिख देंगे सोलह। और इसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, अठारह में से सोलह को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा दो और ये हो जाएगा पच्चीस। अब यहाँ पर दो सौ पच्चीस हो रहा है तो यहाँ पर चार और चार को जोड़ेंगे तो हो जाएगा आठ, और इसमें हम दो, यहाँ पर दो अगर रख देते हैं तो दो से गुना भी करना पड़ेगा। यहाँ पर दो से गुना कर रहे हैं, बेरासी को दो से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, बेरासी को दो से गुना किया जाए तो एक सौ चौंसठ आ जाएगा, तीन से करिएगा तो अधिक हो जाएगा, इसीलिए हम दो से गुना करेंगे। तो देखिए पाँच में से चार जाएगा तो यहाँ पे एक, और ये हो गया बारह में से छः हो गया तो छः, और ये एक में से एक शून्य, तो यहाँ पे इकसठ हो गया। तो इसमें हम यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पर ये दो लिख देंगे तो यहाँ पे बयालीस का वर्ग से जो है ये अधिक हो रहा है, बयालीस का वर्ग से अठारह सौ पच्चीस अधिक हो रहा है। क्यों अधिक हो रहा है, यहाँ पर देखिए इसमें इकसठ जो है बच जा रहा है जब इसका वर्ग निकालते हैं तो, सॉरी वर्गमूल निकालते हैं तो। तो हम इसमें एक संख्या आगे बढ़ा लेंगे तो यहाँ पर बयालीस है तो हम लिख देंगे तैंतालीस का वर्ग। तो बयालीस का वर्ग कितना होता है, बयालीस का जब वर्ग कीजिएगा तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, अठारह सौ सॉरी सत्रह सौ, सत्रह सौ चौंसठ हो जाएगा। और यहाँ पर है अठारह सौ पच्चीस जो कि अधिक हो रहा है सत्रह सौ चौंसठ से। और तैंतालीस का वर्ग कितना हो जाएगा, तैंतालीस का वर्ग कीजिएगा तो हो जाएगा अठारह सौ उनचास। ये हो गया इसका वर्ग। अब हम यहाँ पर लिख देंगे इनसे आगे। अब देखिए इनसे आगे आप लोगों को क्वेश्चन में क्या कह रहा था, कह रहा था न्यूनतम क्या संख्या जोड़े जिनसे इनका पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो। तो देखिए न्यूनतम जो है इसमें से हम इसको घटा देंगे तो पता चल जाएगा। अठारह सौ उनचास में से जब हम अठारह सौ पच्चीस को माइनस कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा, माइनस कर देते हैं नौ में से पाँच को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा चार, और ये हो गया चार, चार में से दो को माइनस करेंगे तो दो, और ये अठारह में से अठारह शून्य, यानी कि चौबीस को अगर हम जोड़ दें, न्यूनतम अगर चौबीस संख्या जोड़ दें पूर्ण, तब हमारा पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगा। किस में जोड़ेंगे, तो यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ है अठारह सौ पच्चीस, तो अठारह सौ पच्चीस में जोड़ेंगे। यहाँ पर देख लीजिए अठारह सौ पच्चीस दिया हुआ है, तो अठारह सौ पच्चीस में हम पहले सबसे पहले लिख देंगे अभीष्ट संख्या, अभीष्ट संख्या जो कि हमें ज़रूरत था, अभीष्ट संख्या जो ज़रूरत है वही लिखेंगे, चौबीस है हमें ज़रूरत, चौबीस लिख दिए अभीष्ट संख्या में। और इसके बाद यहाँ पर लिख देंगे अठारह सौ पच्चीस, और इसमें जोड़ना कितना है चौबीस को। अगर अठारह सौ पच्चीस में हम चौबीस को जोड़ देते हैं तो हमारा पूर्ण वर्ग संख्या निकल जाता है, तो कितना हो जाएगा पूर्ण वर्ग संख्या अठारह सौ उनचास हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे इसमें, इसका आप कह रहा था वर्गमूल निकालने के लिए पूर्ण वर्ग संख्या का, तो इसका वर्गमूल निकालिए। यहाँ पर अठारह, यहाँ पर देखिए तैंतालीस का वर्ग होता है अठारह सौ उनचास, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं अठारह सौ उनचास का वर्गमूल निकाल सकते हैं इस तरीका से। अठारह सौ उनचास का जब वर्गमूल निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर तैंतालीस गुने तैंतालीस लिख सकते हैं, तैंतालीस को तैंतालीस से गुना कीजिएगा तो अठारह सौ उनचास आ जाएगा, और इसको रूट से बाहर करेंगे तो एक तैंतालीस को लिख देंगे, तो ये हो गया इसका वर्गमूल। अब देखिए यहाँ पर हम इसका आंसर में क्या लिखेंगे, तो आंसर में लिख देंगे। देखिए पहले तो सबसे पहले इसमें क्या दिया हुआ है, अभिष्ट संख्या चौबीस, चौबीस क्या है, इसको हम जब निकालते हैं इसमें देखिए न्यूनतम संख्या क्या जोड़े हैं जिससे हमारा पूर्ण वर्ग संख्या आया, तो चौबीस जोड़े हैं, तो यहाँ पर लिख देंगे चौबीस कौमा। और यहाँ पर देखिए ये पूर्ण वर्ग संख्या आया, तो पूर्ण वर्ग संख्या का वर्गमूल निकाले हैं तो कितना आया है तैंतालीस, तो लिख देंगे तैंतालीस। ये हो गया इसका आंसर। तो इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर आठ तक देख लिया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इनसे आगे देखेंगे, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।